कल Obsidian का हाथ, Captain America Winter Soldier जैसी Seriousness और पूरी दुनिया पर खतरा Secret Invasion का दूसरा trailer हमारे सामने आ चुका है जहां Nick Fury निकल गए है, एक बहुत बड़े invasion को रोखने पर सही बात कही जाए, तो यहां कौन असली है, कौन अकली, यह कोई नहीं जानता पर trailer हमें कुछ नहीं चीज़ें दिखा रहा है, जैसे Super Skrulls तो आईए इस सब के बारे में detail में बात करते हैं तो दोस्तों मैं हूँ अमन सिना, और आज मैं detail breakdown करने जा रहा हूँ Secret Invasion के दूसरे trailer का, तो spoilers को देहां रखते हुए, चले शुरू करते हैं तो Secret Invasion का trailer हमारे सामने आया कुछ नहीं details के साथ trailer शुरू होता है Nick Fury के गन हाथ में लिए गेट पर आते हुए अब Nick Fury जिस जगा पर जा रहे हैं, वो जगा है ये और पूरे trailer के अलग-अलग section में हम notice कर सकते हैं Nick Fury को यहां आने से पहले तयारी करते हुए जैसे जो गन यहां दिखाई जा रही है, वो गन Nick Fury यहां से निकाल रहे हैं जो कपड़े उन्होंने यहां पहने हुए हैं, वो trailer के end में वो set कर रहे हैं तो basically यह जगा final showdown वाली जगा है पर Fury अकेले कैसे जा सकते हैं स्कल्स से लड़ने? मैं माफी चाहूँगा सूपर स्कल्स से लड़ने, इस trailer में ये भी reveal हुआ कि ये स्कल्स नॉर्मल शेपशिफ्टिंग स्कल्स नहीं, बलकि सूपर स्कल्स हैं जैसे सूपर सोल्डर्स होते हैं, वैसे सूपर स्कल्स होते हैं हाला कि सूपर स्कल्स ज़ादा powerful हैं जो कि किसी भी superhero या super villain की powers को mimic कर सकते हैं कॉमिक से सबसे powerful super skull था Klut जो कि Fantastic 4 के सारे members की powers को अकेले hold करता है तो super skull तो हमें यहाद दिख रहा है पर हमें ये भी hint मिल रहा है कि ये super skull super बने कैसे super super देखके आगे यह से तो ट्रेलर के एक point पर हम देख सकते हैं इस Department of Damage Control के box को जिस पर लिखा है कल, कुछ फैंस का मानना है कि ये कल नाम है कल Obsidian का और यहां उसी का कटा हुआ हाथ है इस box में, जो की गिर गया था Infinity War में दिखने वाले New York Battle में, जब Tony उसे Sanctum के बाहर लड़ रहा था लेकिन Wong बीच में आकर उसे कहीं और भेज देता है Portal से, और जब वो वापिस आने की कोशिश करता है, तो उसका हाथ कट जाता है और यहां वही कटा हुआ हाथ है कल Obsidian का, जो की Skulls यूज करने वाले हैं अपने आपको Super Skull बनाने के लिए यहां शायद हमें ये भी हिंट मिल रहा है कि क्यों Department of Damage Control थोड़ा Evil Behave कर रहा था क्योंकि हो सकता है कि वहां Skulls और इंफिल्ट्रेट कर चुके हैं बात करी जाए Super Skull की, तो Super Skull को हम ट्रेलर में दो जगा देख सकते हैं एक यहां जहां वो अपना arm extend करके Nick Fury को punch कर रहा है, दूसरा यहां जहां वो Groot जैसे अपने हातों से किसी पर attack कर रहा है अब जो Skrull ऐसा कर रहा है वो है Skrull Gravick, जिससे Nick Fury लड़ने गए हैं ट्रेलर में इन सब के उपर ट्रेलर की शुरुवात में जो Skrull मौसकों में तबाई मचा रहा है, वो भी यही है जहां मारिया हिल को भी देख सकते हैं, प्लस पिछले ट्रेलर और इस ट्रेलर में भी हम ग्रैविक को देख सकते हैं टैलोस के आगे अपने मल्टिपल वर्जन बनाते हुए, और बहुत हद तक ट्रेलर हमें ये बता रहा है कि इस सीरीज का में विलन यही है पर हम हाड कोर फैन्स मार्वल की आदत जानते हैं, कि मार्वल हमेशा अपने ट्रेलर में किसी और कोई विलन दिखाता है इवन कैप्टन मार्वल मुवी के प्रोमोशन के टाइम सब को लग रहा था कि टैलोस विलन है वापिस आये निक फ्यूरी पर, तो जहां पिछले ट्रेलर में हमें लग रहा था कि हमें दो वर्जन दिखे निक फ्यूरी के वही हमें इस ट्रेलर से क्लियर हो रहा है कि ये दो वर्जन नहीं, बलकि एक ही निक फ्यूरी है जिसके दो लोग हैं, एक बॉल्ड आईपैच के साथ, दूसरा कैप और बिना आईपैच के इन सब के उपर अजीब बात यहां यह हुई, कि जो ग्रेवस्टोन हमें यहां ट्रेलर में दिख रहा है वो अलग है कैप्टन अमेरिका विंटर सोल्जर में दिखने वाले ग्रेवस्टोन से यह बहुत अजीब बात है, खासकर इस फैक्ट के साथ, कि मार्वल प्रॉप एरर बहुत मुश्किल ही करता है तो ऐसा कैसे, इन सब के उपर ट्रेलर हमें एक टीम दिखा रहा है निक फ्यूरी की जिसमें ऑलिविया कोलमेन की कैरेक्टर सोनिया फॉल्सवर्त है, मार्टिन फ्रीमेन के कैरेक्टर एवरिट रॉस है, मेरी फेवरिएट कोबी स्मल्डर्स की मारिया हिल है और बैं मेंडलसन के टेलोस है हाला कि तब भी Nick Fury trailer में कह रहे हैं कि उन्हें ये सब अकेले करना होगा इन सब के अलावा Emilia Clark series में Gia का character play कर रही है जिनकी confirmation हमें मिली है कि वो Talos की बेटी है इस series में ना कि Abigail Brand जैसा हमें पहले लग रहा था इन सब के उपर कुछ details और निकल कर आई है कि Talos की बेटी Gia Nick Fury से नाराज है जिन्होंने Skrulls को एक घर प्रोवाइड करने का promise किया था पर उन्होंने अपना promise पूरा नहीं किया प्लस Nick Fury से जोड़ी detail ये आई है कि Nick Fury endgame में Tony की death से दुख में है इसलिए उनकी जगा Talos Earth पर था और वो space में थे हमें President की security पर होने वाले attack का एक extended version भी दिख रहा है जहाँ है clear हो रहा है कि कौन attack करने वाला है प्लस इस shot को देखकर ऐसा लग रहा है कि President शायद बचेंगे नहीं प्लस Harrison Ford जिनके बारे में confirmation आई है कि वो Thaddeus Thunderbolt Ross के role में recast हो रहे है William Hurt की death के बाद वो आने वाली Captain America New World Order में President Ross के role में होंगे जिससे कहीं न कहीं यहां अभी के President का जाना समझ में आ रहा है हमें एक short में newspaper में लिखा हुआ दिख रहा है कि Avengers कहा है प्लस यहां Battle of New York की बाद भी हो रही है पर कौन से battle की यह clear नहीं है हाला कि Avengers कहा है यह सवाल MCU में ही नहीं बलकि बाहर भी फैंस पूछ रहे हैं कि इतने बड़े invasion को रोकने के लिए Avengers कहा है Comics में Secret Invasion बहुत बड़ा event था जिसका सर्फ पूरी दुनिया पर पड़ता है और अर्थ के सारे सूपर हीरोज और सूपर विलन्स एक साथ सामने आते हैं Skulls की आर्मी को रोकने के लिए इवन यंग Avengers में यहां सेंबल होते हैं पर Marvel Studios इस Secret Invasion सीरीज को एक Nick Fury Secret Project की तरह सामने ला रहा है जहां सूपर हीरोज शायद इनवल्व नहीं होंगे हाला कि इस बात की गैरेंटी नहीं है कि सारे सूपर हीरोज वही हैं जो वो दिख रहे हैं हमें एक श्रोट में कई साहले लोग दिख रहे हैं ऐसा कॉमिक्स में भी हुआ था जहां स्क्रल्स ने कई लोगों को इसी तरह रिप्लेस किया था उन्हें ऐसे चेंबर में रख कर और उनकी जगा अपने स्क्रल एजेंट्स को बिठा कर प्लस कुछ सूपर हीरोज को इन्वेजन के टाइम ही समझ आया कि वो स्क्रल है ये बहुत हैरानी की बात है सूपर हीरोज की बात करी जाए तो निक फ्यूरी की बेस्ट फ्रेंड कैप्टन मारोल फिलाल अर्थ पर है तो क्या उनको उससे मदद मिलेगी वापस आई टेलर पर तो रोडी एक शॉट में निक फ्यूरी से कह रहा है ये रूम इस जगा है जहां निक फ्यूरी पूरे टेलर में रेडी होकर जा रहे है प्लस इसी रूम में उनकी और ग्रैविक की फाइट हो रही है हाला कि हमारा असली ध्यान खीच रहा है ये टेक जो कि थोड़ा पुराने जमाने वाली वाइब भी दे रहा है आगे एक शॉट में हम दो लोगों को भागते वे देख सकते हैं अब ये दो लोग कौन है ये क्लियर नहीं है इन में से एक ग्रैविक तो लग रहा है पर दूसरा कोई स्टीट लेवल सूपर हो सकता है इन सब के उपर हमें बेन मेंडलसन के कैरेक्टर टैलॉस का फ्यूचर अच्छा नहीं दिख रहा पर हम आगे टैलॉस की बेटी के साथ किसी जानी पहचानी कैरेक्टर को देख सकते हैं क्या ये मोनिका रैंबो है हाला कि उनके इस सीरीज में दिखने का सेंस तो बनता है पर जादर चांसेज ये है कि ये कार्मेन एजोगो हैं जिनने कास्ट किया गया है अंडिस्क्लोज रोल में इन सब के साथ साथ मार्वल स्टूडियोज हमेशा की तरह एक और जबर्दस टीजर पोस्टर हमाई लिए लेकर आया है जहाँ दो पेपर आपस में क्रिस्क्रोज स्टाइल में निक फ्यूरी और एक स्क्रल को दिखा रहे हैं अब क्या यह स्पोईलर है कि जिस निक फ्यूरी को हम असले निक फ्यूरी समझ रहे हैं वो स्क्रल है ब्रेकडाउन खतम करने से पहले मैं आपके सामने कुछ जबर्दस सिक्रेट इन्वेशन फैक्स रखना चाहूंगा जो कि आपको बताएंगे कि यह कितनी जबर्दस स्टोरी है कॉमिक्स की सीक्रेट इन्वेशन स्टोरी लाइन में इतने कैरेक्टर फीचर हुए हैं कि अगर उसको लाइव एक्शन बनाया जाता तो मार्वल को एंड गेम से भी ज़ाधा पैसे लगाने पड़ते कॉमिक्स में स्पाइडर वोमेन की जगा लेती है स्क्रल लीडर जो की यूमन टोनी स्टार को अल्मोस भरोसा दिला देती है कि वो भी स्क्रल है हाला कि Skrull का Mind Control Tech इतना जबरदस था कि Captain Marvel Skrull होते हुए भी Captain Marvel की सोच से नहीं हट पा रहे थे Comics में Invasion इतना खतरनाक था कि The Peak और Shield Helicarrier पूरी तरह डिसेबल हो गए The Raft के सारे Cell अपने आप खुल गए Fantastic Four का Headquarter और घर Baxter Building नेगेटिव जोन में चला गया और Thunderbolt Mountain पर भी Attack हो गया Final Fight में Skrulls ने Wasp Janet Van Dyne को एक Biological Weapon बना दिया जिसकी वज़े से पूरी दुनिया के लोग खत्रे में आ गए लेकिन उसको रोकने के लिए Thor को Wasp को जान से मारना पड़ा इसी स्टोरी के end में Skrull लीडरों खतम करता है Norman Osborne जिससे इसके बाद Hero की तरह लोग देखने लगते हैं और से Shield का Director बना दिया जाता है जिसके बाद Dark Rain storyline शुरू होती है ऐसा माना जा रहा है कि यहाँ इस सीरीज में भी Thunderbolt Ross ऐसा करेगा और इसलिए उसे President बनाया जाएगा तो दोस्तों यह था Breakdown Secret Invasion के नए ट्रेलर का इस सीरीज की Complete Story आप हमारे Super Super Comic वाले चैनल पर सुन सकते हैं फैंस को Captain America Winter Soldier जैसी Seriousness इस सीरीज में दिख रही है और उसके लिए सब excited है हाला कि Marvel Studios ने आने वाले सालों में content कम करने का फैसला किया है जिसमें projects लंबे डिले होंगे तो क्या इसमें फैंस का फाइदा है या नुकसान Secret Invasion हमारे सामने आईगी June 21 से पर फिर भी और उसको कोई टेल मिस्स हो गई हो या उसको नए फैक्ट है इस वीडियो से लेटेड तो प्लीज आने का हैंट पर ज़रूर बताएं यहां हमें सोचल मीडिया हैंट पर हमारे से शेयर करें हम हर जगा है तो दोस्तों अगर आप हल्क को अपने सबसे पाउरफुल फॉम में देखना चाहते हैं तो मैं आपको हमारी वल्ल वार हल कॉमिक सीरीज रेकमेंड करूंगा साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और इसे कई सारे सूपर कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थांक यू गाइस दिए अमन सेना और यू आर शूपर सूपर पीस